एक हलो दोस्तों नमस्कार आइए आपका सवाकत आज एक नए वीडियो में आज आपको बताएंगे Star Ripper के बारे में Star Ripper और लेजर लिएवलर एग्रीजॉन वाइफाई सिस्टम के बारे में जो बाकी लेवलर से अलग है इसमें means सेटलाइट से कनेक्टेड होता है और अपका एग्रीजोन का सूपर शेडर जी एस ए इसके बारे में जासा डिटेल में हम बताएंगे आपको डिटेल के बारे में भी ज्यादा बताने कि इसके बारे में एसके जुरुवत भी नहीं है आप Google पर चेक कर सकते हैं जो गूगल पर रेटिंग देखेगा जी से आई सुपर सेटर हो गया देखिए पीछे से इसका लुक आईए अब शुरू करते हैं इसके बारे थोड़ा सा डिटेल से जाने की यह अग्री जोन का स्ट्रा इपर है सबसे जो इसकी में पॉइंट जो सामने से दिखते हैं सामने इसका फ्रेम देखेए यह इसका फ्रेम है तोटल एक शेट में से कटा हुए से देखिए कफा इसमा हम यहां पर जोइंट में वैल्विंग होता है इसमें प्रोटल की पूरा पिछे से ले एक पीछे से लेकरके आगे तक एक भी वैलडिंग का कहीं पी निशानी आपको यह तोटल एक फ्रेमिंग है जो एक मेसे कटा होता है अगर नमर पर इसका हो गया और शेक्ट नमर आते हैं कि जो इसके मकर डिवाइडर है नोड़ है कितना मोटा पंति शक्राइड करें ही अगा होता है उसका जो प्रण्ट जो भूर चाहले पर दिखाते हैं आपको इसका बना ही कितना मोटा यह पति से बना हुआ है आगे कैमर में एक दुपकिस कर जा रहा है यह देखें इन पति नहीं पति से बना हुआ इसका नमबर दो पर हो गया और तीसरे नमबर पर इसका GSAI का गेरबोक्स है गेरबोक्स बाकी कंपने सब बहार से अपना गेरबोक्स है देखे इसके उपर खुदा हुआ है अपना DN किया हुआ गेरबोक्स है और हैवी डूटी गेरड्राइव के साथ में आता है दो साल की ग यह जैसे शेट नीचे गिरेगा तो रंद इसका साइरन बजना शुरू हो जाएगा साइरन इसका बजने के लिए यहां पर इसका एक पॉइंट है यह तार का टेक्टर से खाली इसको करंड देना होता है बाकी इसमें आपको कोई अलग से नहीं करनी होगी और यहां पर पीछ पर टेक्टर से जोड देने से मातर इसको चालू हो जाएगी और यह इसका ओवराल लुक दिखाते हैं को बैक साइड से यह लूक है इसका जड़ा खूल के दिखाते हैं इसका इसका देखिए इसका जो ब्लोवर फैन है न दिया हुआ सब में लोहा करेता है इसमें स्टीली फैन है जो कभी जलती गिसने वाले नहीं है और जंग इनको तो आने का मतलब ही नहीं है स्टील की होगे वो कितना मोटा है वी प्लेट में सिबाएं है स्टील होने के चलते ही इसका लाइफ बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा इसका बती ऊठाश ब्लेट में टूटने वाला चीज होता है स्टील का यह दिवाइड है इसका बैल क्रेंक बोलते है यह बैल क्रेंक इसके अपना जेचै यह ड्याइक अपनादी यह एन किया हुआ और हैवी डूटी डिया यह पत्ति का चदर का बना हुआ है यह फोर्जि लेजर लेवलर के बारे में यह एक्री जोन का लेवलर है यह 9 फिट का मोडलाइस में 9 फिट 11 फिट और 13 फिट तीन अप्शन अवैलेबल है जोन साब लेना चाहते हैं वो आपको मिल जाएगा इसमें यह इसका एक्री जोन का स्पोर्ड मोडल है हई इसक्यवर में दिखा त्यां उपको को इससाइड से देखे इसका यह फंट से आपको सब्लक एसा जानकाले देना शूरू करते हैं वहां तक सीधा एक प्लेट में कटा हुआ यह शिट है इसमें एक भी कहीं पर वेल्डिंग का कहीं पर आपको जोडने मिलेगा क्योंकि यही पटने का शिखायत रहता है लेवलरों में क्या होता कि यह बीच में से उखड जाते है वेल्डिंग के होने के चलते है यह उखडने का शिखायत रहता है यह सब इसमें होने वाला आपको नहीं मिलेगा और इसका कंप्यूटर वेरा का और सिस्टम का जो डियाइन रहेगा वो जी एस आई ब्रैंडिंग के साथ रहेगा और आपका हैवी जूटी इसमें टूल बोक्स मिल दाएगा और यह इसका जो ट्रे हो गया इसमें अपका यह सब रखाएगा इसको रखने के लिए इसको ओपन करके आपको दिखा देते हैं इसके जो और सबसे जो इसमें अलग खासियत है बागी आपका लेवलर से इसमें वो यह है कि यह लेवलर वाइफाइ कनेक्टिविटी के साथ आता है सेटलाइट वाइफाइ कनेक्टिविटी इसमें इसको लेवलिंग में और किसी चीज में जैसे बजल में कोई और लेवलर चल रहा हो या कोई कई बार नेट्वर्क छोड़ने का इशू आता है इसमें वो सब्सक्राइब को नहीं मिलेगा दिखी जिसका सिस्टम है वाइफा एक्टिविटी के साथ आता है रॉफ और टॉफ हिल लेवलिंग जैसी मर्जी इसके इसके साथ आप काम जैसे मर्जी फिल्ड में आपके इसका लेवल वगरा कर सकते है उसके सबसे में कारण यह ही है इसका सब दूसरों बाकियों से कर दोटा होता है तो से लेवलिंग वगरा में परकर लेता है तो से लेवल वगरा जाता है तो फ्रेम तो आपको दिखाई दे हैं कि इतना हेवी डूटी फ्रेम बना हुआ इसका चलिए ठीक है दोस्तों आज समख्त करते हैं वीडियो धन्यवाद यह पंजाम मशिनरी स्टोर का बोड़ हो गया गया इस पर दिये हमारे कोई भी ओडर के लिए मियास के लिए आप संपार कर सकते हैं दन्यवाद